एक अक्टूबर से 31 अक्टूबर। कुंभ राशि, जानिए पैसों से लेकर प्यार तक की A To Z बातें। ज्योतिष के जानकारों के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की बदलती स्थिति का व्यक्ति के जीवन पर काफी गहरा प्रभाव पड़ता है। ग्रहों की ठीक स्थिति व्यक्ति के जीवन में सुधार लाती है, परंतु ग्रहों की खराब स्थिति व्यक्ति के जीवन में कठिनाइयां उत्पन्न कर सकती हैं। बदलाव प्रकृति का नियम है जिसका सामना हर किसी मनुष्य को करना पड़ता है। सभी लोगों के जीवन की परिस्थितियों में उतार चढ़ाव आते हैं, जिसके पीछे ग्रहों की चाल मुख्य जिम्मेदार मानी गई है। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। एक अक्टूबर से लेकर 31 अक्टूबर की कुंभ राशि की पैसों से लेकर प्यार तक की A To Z बातें इस वीडियो में बताने वाले हैं। व्यापार वर्ग किसी नए कार्य में निवेश करे तो लाभ प्राप्त होगा। आप अपने परिवार के साथ किसी रिश्तेदार के घर जा सकते हैं। परिवार में खुशहाली बनी रहेगी। पारिवारिक जिम्मेदारियां पूरी होने का संतोष मिलेगा। कला के क्षेत्र से जुड़े व्यक्तियों को सम्मान मिलेगा। स्टूडेंट्स को परीक्षा में अच्छा परिणाम मिलेगा। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। प्रॉपर्टी खरीदने का भी योग बन रहा है। ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलें। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि की A To Z बातें विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं इस पूरे महीने में आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आपको अपने कार्यों को पूरा करने के लिए किसी की मदद की आवश्यकता होगी। आर्थिक मामलों में भी सुधार आ सकता है। परिवार में चल रहे किसी विवाद या समस्या को सुलझाने के लिए यह समय बहुत ही अच्छा रहेगा। यदि आपके अपने जीवन साथी के साथ कोई अनबन चल रही है या कोई पुराने मसले हैं तो वह आप आसानी से हल कर सकते हैं। आपको किसी की आलोचना करने से बचना होगा। किए गए कार्यों के फल की चिंता आप बिल्कुल भी ना करें। अपने उच्च अधिकारियों से आपको सहयोग मिल सकता है। कहीं निवेश या बचत की कोई योजना आप बना सकते हैं जिसका फायदा आपको भविष्य में आगे चलकर होगा। अगर हम कुछ ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो आपको हर बात में धैर्य रखना होगा और अपनी बातों को कहने में अत्यधिक सावधानी बरतनी होगी। आप किसी से कुछ ऐसा कह सकते हैं जिसके कारण बाद में आपको परेशानी हो सकती है। आपको कुछ कठिन परिस्थितियों का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन आपकी पैसों से संबंधित स्थिति में सुधार आ सकता है। अगर हम कुंभ राशि की धनराशि फल की बात करें तो संचार के विभिन्न तरीके आपको व्यस्त रखेंगे और आपके कनेक्शन को भी बढ़ाएंगे। अपनी कला जैसे कि संगीत, नृत्य या फोटोग्राफी का प्रदर्शन करने के लिए भी समय अच्छा है। व्यावसायिक परेशानी या आयोजित भुगतान आज के शानदार दिन के रंग में भंग डाल सकते हैं। अच्छे संबंध आमतौर पर आपसी जरूरतों पर आधारित होते हैं। लोग आपको केवल तभी समझ सकते हैं अगर वो समझना चाहते हो।
आपकी शक्ति से आपकी प्रभावशालीता बढ़ेगी। प्रतिद्वंदी आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए सतर्क रहें। याद रखें, इस दुनिया का हर व्यक्ति आपको मदद नहीं करेगा, इसलिए अपना ध्यान स्वयं रखें। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो सरकारी महकमे के संबंधित कामों में समय शुभ रहेगा। आप अपने सभी काम बिना ज्यादा परेशानी के आसानी से पूरे कर लेंगे। जो लोग सरकारी नौकरी करते हैं उनके लिए पूरा महीना शुभ रहने वाला है। सब कुछ आराम से चलता रहेगा। दिन का पूरा लाभ उठाने की कोशिश करेगा। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो भाई बहन या चचेरे भाई के साथ दिन मस्ती भरा से बीतने वाला है। अपने शौक को पूरा करने के लिए समय निकालें और मिलने वाले अवसरों का सही से उपयोग करें। प्रियतम से किए वादों को पूरा करने का समय आ चुका है, क्योंकि अधूरे वादे अधूरे रिश्ते के समान हैं। आपके कुछ सभ्य मित्र आपकी हर संभव मदद करेंगे और हो सकता है कि भविष्य में उन्हें आपकी सहायता की जरूरत पड़े, इसलिए हर वक्त तैयार रहे। आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्थ्य कैसा रहने वाला है उसके बारे में। जिनको दर्द या बुखार है वो बेहतर महसूस करेंगे। स्वयं उपचार करने की बजाय डॉक्टर की सलाह लें, क्योंकि इससे आगे परेशानी हो सकती है। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, परमात्मा को प्राप्त करना है तो इस बात को गलती से भी ना भूले। हर घर में एक कमरा कम है, हर तिजोरी में एक रुपया कम है। यह कम होने की सोच अगर उन लोगों की है जिनके सिर पर छत नहीं है, मौसम की मार से बचने के लिए तन पर कपड़े नहीं हैं, पेट भरने को रोटी नहीं है, पौष्टिक आहार नहीं है, तब तो इसका कुछ औचित्य बनता है। लेकिन कम होने का यह विचार जब उन लोगों के मन में उपजने लगता है जो छोटी कॉलोनी के छोटे से फ्लैट से उबकर बड़ी कॉलोनी में सेंट्रली एयर कंडीशन भव्य कोठियों में जाने की सोचते हैं, तब यह संपूर्ण मानवता और विश्व शांति के प्रति अपराध बोध करता है। अतृप्त इच्छाएं अतिरिक्त धन जुटाने के लिए उकसाती हैं। इसके लिए हम सामाजिक मर्यादा और नैतिकता को भी विस्मृत कर देते हैं। धन के लिए अंतहीन दौड़ में स्वास्थ्य, परिवार, सामाजिक भ्रष्टाचार सब कुछ पीछे छूटने लगते हैं। आत्मीय संबंधों में खटास आ जाती है। जरूरतों की सीमाएं लांघकर सुविधाओं, विलासिताओं की कामनाओं से न जाने कितनों की आवश्यकता जरूरतें आदि अधूरी रह जाती हैं। आसमान और अभाव की इस पीड़ा से उपजा उनका असंतोष और आक्रोश हिंसा और आतंक में बदलकर सारी व्यवस्था को उथल-पुथल कर देता है।
सुविधाओं के अतिरिक्त और विलासिताओं की पूर्ति के लिए प्राकृतिक संसाधनों का असीम दोहन, वनों का विनाश, भूमि से खनिज प्राप्त करने का उसका सीमा रहित उत्खनन होने लगता है। इससे प्रकृति का संतुलन बिगड़ता जाता है। परिणाम होता है अनियंत्रित मौसम, अति सूखा, अतिवृष्टि, बाढ़, भूस्खलन, भूचाल, सुनामी, कैटरीना जैसी आपदाएं। कुछ कम को पूरा करने की लालसा केवल कुछ व्यक्तियों तक ही सीमित नहीं रहती है। राष्ट्रों में भी यह मनोवृत्ति बढ़ती जा रही है। उन्हें भी अपना देश, अपनी सीमाएं, अपना व्यापार, अपना निवेश कम लगने लगा है। इसी कमी को पूरा करने के लिए पड़ोसी देशों की सीमाओं पर आक्रमण, उनके आर्थिक व्यापारिक साम्राज्य को समेटने के लिए प्रयत्नशील रहते हैं। परिणाम निकलता है जो धन जन हितकारी कल्याणकारी योजनाओं में खर्च होना था वह सुरक्षा व्यवस्था की बलि चढ़ जाता है। बहुत कुछ होते हुए भी कुछ कम होने की सोच संपूर्ण मानवता के लिए बड़ी घातक सोच बनाती जा रही है। कामना की पूर्ति होती है तो बार बार उठती है, अतृप्त रहती है तो तृप्त होने के साधन जुटाने में सब कुछ अस्त व्यस्त कर देती है। इसलिए कामना की पूर्ति अपूर्ति नहीं, निवृत्ति होनी चाहिए। जो मिला है उसका संतोष के साथ उपभोग करे और अपनी थाली में इतने पकवान ना संजोएं कि पड़ोसी की थाली में रोटी कम होने लगे। महावीर ने कहा है कि सदैव ध्यान रहे कि प्रकृति के संसाधन हमारे अकेले की नहीं है, उन पर ब्रह्मांड के सभी जीवों का समान अधिकार है। सुविधाओं, विलासिताओं और पदार्थों के सुख से हम इतनी निकटता न बना ले कि वह शाश्वत सुख जो हमारा लक्ष्य है उससे दूरी बढ़ जाए। इसलिए कि इस दूरी का जब तक हमें एहसास होता है तब तक फासला बहुत बढ़ जाता है और समय बहुत कम रह जाता है। चांदी के चंद टुकड़ों की चाहत जब तक नहीं मिटेगी और इसकी कमी सालती रहेगी, उसे पूरा करने की लालसा जीवित रहेगी, तब तक परमात्मा के प्रति सच्चा प्रेम जागृत ही नहीं होगा। अंतर में पदार्थों का इतना अंबार इकट्ठा होता जाएगा कि उस परम आत्मा के लिए कोई कोना नहीं बचेगा। तो दोस्तों, यह थे कुछ गलतियां, इसे भूलकर भी आपको नहीं करना चाहिए, वरना परमात्मा को प्राप्त करना बहुत ही कठिन है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।